जलवायु के बारे में सबसे ताज़ा रिपोर्ट डराने वाली है। साइंस जर्नल में छपी रिसर्च की माने तो समंदर हमारी सोच से 40 फ़ीसदी ज़्यादा तेज़ी से गर्म हो रहा है। जलवायु परिवर्तन पर नज़र रखने वाले संयुक्त राष्ट्र के वैज्ञानिकों ने अक्टूबर 2018 में चेतावनी दी थी कि अगर कड़े कदम नहीं उठाए गए तो बढ़ते तापमान की वजह से 2040 तक भयंकर बाढ़, सूखा, अकाल और जंगल की आग का सामना करना पड़ सकता है। जलवायु परिवर्तन के खतरों से निपटने के लिए वैश्विक समुदाय को लंबा सफ़र तय करना है, लेकिन गुड कंट्री इंडेक्स के मुताबिक कुछ देश इसमें सकारात्मक योगदान दे रहे हैं। इस सूचकांक का मकसद धरती और इसकी जलवायु पर अलग अलग देशों के प्रभाव को मापना है। इसे तैयार करने वाले स्वतंत्र नीति सलाहकार सिमॉन एन्होल्ट कहते हैं, भूमंडलीकरण और पारस्परिक निर्भरता के युग में हर चीज का पूरी व्यवस्था पर असर पड़ता है, चाहे तुरंत हो या देर से। धरती और जलवायु में सकारात्मक योगदान देने वाले देशों की सूची में नॉर्वे अव्वल है। पर्यावरण के लिए इसने कई पहल का नेतृत्व किया है। नॉर्वे के लोगों ने सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक कारें अपनाई हैं और सरकार ने शपथ ली है 2030 तक यह देश उस मुकाम पर पहुँच जाएगा जहाँ से वो पर्यावरण को कोई क्षति नहीं पहुंचाएगा। प्रकृति के साथ इस देश का रिश्ता नीतियों से बहुत आगे तक है। नॉर्वे के लोगों ने खुले में रहने की अवधारणा को अपनाया है। वे सेहतमंद और खुश रहने के लिए घर के बाहर वक्त बिताने की अहमियत को भी समझते हैं। नॉर्वे में बाइक शेयरिंग प्रोग्राम चलाने वाली कंपनी अर्बन शेयरिंग के संस्थापक और सीईओ एक्सेल बेडसन कहते हैं, यह हमारी संस्कृति का हिस्सा है। बहुत लोगों के लिए तो यह धर्म जैसा भी है। हम सभी मौसम में घर के बाहर समय बिताते हैं। हमारे बच्चे बाहर झपकी भी ले लेते हैं। राजधानी ओस्लो इस मामले में अद्वितीय है कि आप यहाँ सीधा जंगल में आ जा सकते हैं। 2019 में यूरोपीय आयोग ने जलमार्ग बहाल करने, साइकिलिंग और सार्वजनिक परिवहन पर निवेश करने और कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को ट्रैक करने का तरीका खोजने के लिए ओस्लो को यूरोप का ग्रीन कैपिटल घोषित किया था। इस शहर ने अपने केंद्रीय हिस्से को कारों से मुक्त कर दिया है। पार्किंग स्पेसेस को हटाकर वहाँ पैदल चलने वालों और बाइक के लिए ज़्यादा जगह बनाई गई है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दुनिया के 15 सबसे प्रदूषित शहरों की सूची जारी की। इस सूची में उन शहरों को रखा गया है जहाँ की हवा सांस लेने लायक तक नहीं बची है। हैरानी तो इस बात की है, ऐसे 15 शहरों में 14 शहर हमारे भारत के हैं। इस सूची में पहला स्थान कानपुर का है, वहीं हरियाणा का फरीदाबाद दूसरे स्थान पर, वाराणसी तीसरे स्थान पर और बिहार के गया को चौथे और पटना को पाँचवें नंबर पर रखा गया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की लिस्ट में छठे स्थान पर दिल्ली और लखनऊ को सातवें नंबर पर बताया गया है। इस लिस्ट में आगरा, जयपुर, जोधपुर, पटियाला, श्रीनगर और गुरुग्राम का भी जिक्र किया गया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट के 15 शहरों की सूची में चार उत्तर प्रदेश के हैं। रिपोर्ट के मुताबिक किसी भी राज्य सरकार ने प्रदूषण से निपटने के लिए अभी तक कोई विशेष कदम नहीं उठाया है। किसी का भी शहरी और क्षेत्रीय स्तर पर बिगड़ती हवा पर ध्यान नहीं गया। यहाँ तक पीएम मोदी को अपना संसदीय क्षेत्र तक नजर नहीं आया। शायद ही आपको पता हो कि एयर क्वालिटी इंडेक्स में हवा की स्थिति को जीरो से 50 के बीच अच्छा, इक्यावन से 100 के बीच संतोषजनक, 101 से 200 तक ठीक ठाक और 201 से 300 तक खराब, जबकि 301 से 400 तक बहुत खराब और 401 से 500 तक गंभीर माना जाता है। State of global air report 2019 में बताया गया है कि 2017 में वायु प्रदूषण के कारण उत्पन्न बीमारियों से तकरीबन 1.2 मिलियन भारतीयों की मौत हो गई।